Hello Guys, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Present Perfect Continuous Tense, Past Perfect Continuous Tense और Future Perfect Continuous Tense में Who Patterns e Related Questions कैसे पूछे? मतलब, कौन से बनने वाले questions कैसे पूछे? कैसे बनाए? अगर आपको भी कौन से questions बनाने में दिक्कत महसूस होती है तो इस वीडियो को एंट तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आप हूँ बैटन में सेंटेस आसानी से बना पाएंगे कौन से कॉस्टन कैसे बनाएं उसका तरीका सीख पाएंगे तो आईए दोस्तों शुरूर करते हैं मैं हूँ आपका दोस्ट मनीश पातिल और यह हमारा यूट्यूब चैनल डैग इंग्लिश इस्रिट्यूट और मार्क दर्शक गुरू जी दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि आज के इस वीडियो में बात करेंगे प्रजेंट पर्फेंट कंटिनियस पास्ट पर्फेंट कंटिनियस और फ्यूचर पर्फेंट कंटिनियस टैन्स में कौन से प्रश्ट कैसे बनाया या पूछे हैं दोस्तों यहाँ पर मैंने तीन टैन्स के नाम लिखे हुए present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous उसके who patterns के structures लिखे हुए अगर हम present perfect continuous sense की बात करें तो उसका structure है who, plus has been or have been ठीक है, work की first form के साथ ing, then object और last means sensor for उसी तरह हम, अगर हम past perfect continuous sense की बात करें तो उसका structure है who, plus had been work की first form के साथ ing, then object और last means sensor for उसी तरह हम future perfect continuous sense की बात करें तो उसका structure है who plus will have been और shall have been वर की first form के साथ ing then object और last message and so far दोस्तो अगर हम सबसे पहले present perfect continuous tense की बात करें तो अगर उसमें हम लोग who pattern में कशन बनाना चाहे कौन से तो सबसे पहले हमें जानना होगा कि present perfect continuous tense होता क्या है तो इसे हम short में समझने की कोशिश करते है present perfect continuous tense जिसकी identification होती है जब हिंदी वाले sentence में last में रहा रही रहे आकर है who who से इस तरह के word आए और say word आए say शब्द आए जो time को बताए और वो time sensor form में लिया जाता है या sensor form में count किया जाता है जैसे मैं दो दिन से खाना खा रहा हूं वो चार दिन से मुझे परिशान कर रहा है मेरे पापा 30 साल से पैसे कमा रहे है विराट कोली 15 साल से cricket खेल रहा है वो 20 मिनट से mobile operate कर रहा है राधा 3 साल से बाजार में सबजिया बेच रही है वो सुबह से खाना पका रही है मेरे पापा 15 मिनट से भगवान की पुझा कर रहा है वो 20 मिनट से sentence बना रहा है मैं आदे गंटे से sentence ट्रांसलेट कर रहा हूं लेकिन अगर इस sentence को हमें who pattern में बनाना हूं मतलब कौन से तो हिंदी sentences कैसे होंगे कौन दो दिन से बाजार जा रहा है कौन चार महिनों से आपको डिस्ट अब कर रहा है कौन पंद्रा मिनट से message भेज रहा है कौन तीस साल से पैसा कमा रहा है कौन दो साल से पैसो को share market में invest कर रहा है कौन फैन पंद्रा मिनट से फैन repair कर रहा है कौन सुबसे टीवी देख रहा है कौन दौफर से बगीचे से फूल तोड रहा है अगर इसे हम बनाना चाहे तो कैसे बनाएंगे दोस्तों कौन दो घंटे से मेरा इंतजार कर रहा है दोस्तों यहां भी दो कंडिशन होगी या तो एक सब्जेक के बारे में कुशन पूछा जाएगा या एक से जादा सब्जेक के बारे में कुशन पूछा जाएगा अगर एक सब्जेक के बारे में कुशन पूछा जा रहा है तो हैस बीन लगाएंगे और अगर एक से ज़ादा subject के बारे में question पूछा जा रहा है तो have been लगाएंगे, क्यों? क्योंकि has been singular की helping verb है और have been plural की helping verb है अगर singular subject आते हैं तो has been मतलब आते हैं in the sense कि हमें question में अगर ये पता चलता है कि subject एक ही है जैसे कौन दो दिन से मुझे परेशान कर रहा है अगर एक subject को लेकर question पूछा जा रहा है तो has been लगा लेंगे और अगर एक से ज़ादा subject को लेकर question पूछा जा रहा है तो have been use कर लेंगे कैसे? देखो कौन दो दिन से गाना गा रहा है कौन मतलब किसी एक वेक्ति के बारे में बात कर रहे है कौन दो दिन से खाना गा रहा है So who has been singing a song for two days कौन दो दिनों से खाना गा रहे है कौन कौन दो दिनों से खाना गा रहे है मतलब एक से जाड़ा लोगों के बारे में पूछ रहे है So who have been singing a song for two days कौन सुबह से खाना पका रहा है कौन सुबह से खाना पका रहा है मतलब एक वक्ती के बारे में कॉशन है So who has been cooking food since morning Who has been cooking food since morning अगर मैं बोलू कौन सुबह से खाना पका रहे है रहे है मतलब एक से ज़्यादा So who have been cooking food since morning कौन दो घंटों से मुझे मैसेज कर रहा है कर रहा है मतलब एक वेक्ति के बारे में कॉशन है So who has been sending message to me for two hours कौन-कौन मुझे दो घंटे से message भेज रहे है So who have been, क्योंकि जादा है Who have been sending message to me for two hours कौन सुबह से TV देख रहा है देख रहा है मतलब एक वेक्ति के बारे में question So who has been watching TV since morning और कौन-कौन सुबह से TV देख रहा है कौन-कौन मतलब एक से जादा subject के बारे में प्रशन पूछा जा रहा है So who have been watching TV since morning कौन दो दिनों से दर्वाजा खट-खटा रहा है So who has been knocking the door for two days कौन दो दिन से दर्वाजा खट-खटा रहे है So who have been knocking the door for two days कौन-कौन सुबह से भगवान की पूजा कर रहा है So who has been worshipping the God since morning कौन-कौन सुबह से भगवान की पूजा कर रहे है So who have been worshipping the God since morning कौन तीन साल से पैसा कमा रहा है Who has been earning money for 30 years कौन-कौन तीन साल से पैसा कमा रहे है So who have been earning money for 30 years कौन दो महिने से personality को develop कर रहा है So who has been developing personality for two months कौन दो महिने से personality develop कर रहे है So who have been developing personality for two months कौन पंदरा मिनट से मुझे disturb कर रहा है Who has been disturbing me for 15 minutes कौन गौफार से बगीचे से फूल तोड रहा है So who has been plucking flower from the garden Plucking flower from the garden since afternoon कौन शाम से लेटर लिख रहा है So who has been writing a letter since evening कौन पंदरा मिनट से मुझे message कर रहा है So who has been sending message to me for 15 minutes कौन सुबह से मुझे ताना मार रहा है So who has been taunting me since morning कौन बीस मिनट से गाने सुन रहा है So who has been listening song for 20 minutes कौन पंदरा मिनट से बोट पर लिख रहा है So who has been writing on the board for 15 minutes दोस्तो इसी तरह अगर हम लोगों को past perfect continuous tense में question बनाने है कौन से तो सबसे पहले यह जानने की कोशिश करेंगी कि past perfect continuous tense होता क्या है Past perfect continuous tense जिसके identification होती है जब हिंदी वाले sentence में last में रहा रही रहे आकर ठाती थे आए और say word आए say शब्द आए जो time को बताए और वो time since और four में count किया जाता है तो ऐसे sentence past perfect continuous tense के sentence कहलाएंगे जैसे मैं दो दिन से गाना गा रहा था वो चार दिन से मुझे परेशान कर रहा था मेरे पापा तीस साल से पैसा कमा रहे थे वो पंद्रा मिनट से मैं से सैंट कर रहा था मैं दो दिनों से उसका अंतजार कर रहा था वो चार मेने से इंटर्व्यू फेस कर रहा था वो 3 सालों से जूट बोल रहा था मैं 2 मिनट से उसे समझा रहा था वो 10 मिनट से sentence translate कर रहा था लेकिन अगर इसमें हमें who pattern से बनाने हो मतलब कौन से तो हिंदी में कैसे बनेंगे कौन 15 मिनट से मेरा इंतजार कर रहा था कौन 20 मिनट से मुझे परेशान कर रहा था कौन 2 साल से इंटर्व्यूस फेस कर रहा था कौन 30 साल से पैसे कमा रहा था कौन 15 साल से क्रिकेट खेल रहा था कौन सुबह से खाना पका रहा था कौन 15 मिनट से टीवी देख रहा था कौन दौफर से बगीचे से फूल तोड रहा था अगर इसे इंगलिश में बनाना हो तो कैसे बनेंगे जैसे कौन पंद्रा मिनट से मोबाइल ओपरेट कर रहा था So who had been operating mobile for 15 minutes कौन सुबस से खाना पका रहा था Who had been cooking food since morning कौन दौफर से बगीचे से फूल तोड रहा था So who had been plucking flower from garden since afternoon कौन दो दिनों से लेटर लिख रहा था Who had been writing a letter for two days कौन सुबस से मुझे comment कर रहा था Who had been commenting me since morning कौन दौफर से टीवी देख रहा था So who had been watching TV since afternoon कौन मुझे दो घंटे से चैलेंज कर रहा था Who had been challenging me for two hours कौन पिछले दो महिनों से मेरा इंतजार कर रहा था So who had been waiting for me since last two months जैसे कौन बारा बजे से class attend कर रहा था So who had been attending the class since 12 o'clock कौन मंगलवार से जूट बोल रहा था So who had been telling a lie since Tuesday कौन दो दिनों से मुझे बदनाम कर रहा था So who had been defaming me दो दिन से for two days कौन चार महिनों से interview face कर रहा था So who had been facing interview for four months कौन तीस साल से पैसा कमा रहा था So who had been earning money for 30 years कौन 15 साल से cricket खेल रहा था So who had been playing cricket for 15 years दोस्तों इसी तरह अगर हम लोग future perfect continuous tense में who patterns के question बनाना चाहे मतलब कौन से तो कैसे बनाएंगे सबसे पहले हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि future perfect continuous tense होता क्या है future perfect continuous tense जिसके identification होती है जब हिंदी वाले sentence में last में रहा रही रहें आकर होगा होगी होंगे आए और say शब्द आए जो time को बताए और वो time since और for में count किया जाता है जैसे मैं दो दिन से गाना गा रहा होगा वह चार महीने उससे मुझे डिस्टेप कर रहा होगा वह 15 मिनट से sentence बना रही होगी मम्मी सुबह से खाना बना रही होगी मैं 15 मिनट से खाना खा रहा होगा मेरे पापा 30 साल से पैसा कमा रहे होंगे वह 20 मिनट से mobile operate कर रहा होगा वह 2 साल से मुझे जूट बोल रहा होगा तो इस तरह के sentence आएंगे future perfect continuous tense में लेकिन अगर हमें who pattern से बनाने मतलब कौन से तो वह हिंदी में कैसे बनेंगे कौन दो दिन से गाना गा रहा होगा कौन 15 मिनट से मुझे message भेज रहा होगा कौन 3 घंटे से मुझे question कर रहा होगा कौन सुबह से टीवी देख रहा होगा कौन गौफर से बगीचे से फूल तोड़ रहा होगा कौन सुबह से खाना पका रहा होगा अगर इसे हमें English में बनाना है तो कैसे बनेंगे कौन सुबह से खाना पका रहा होगा दोस्तों दरा देखेगा who will have been या फिर shall have been मर्दी आपकी है आपको will have been लगाना है will have been लगा लीजिये shall have been लगाना है shall have been लगा लीजिये ठीक है कौन दो घंटे से मेरा इंतसार कर रहा होगा so who will have been waiting for me for two hours कौन सुबह से computer operate कर रहा होगा so who will have been operating computer since morning कौन पंदरा मिनट से message भेज रहा होगा who will have been sending message for 15 minutes कौन दोफर से बगीचे से फूल तोड रहा होगा so who will have been plucking flower from the garden since afternoon कौन 20 minutes से मुझे दिस्टर्ब कर रहा होगा so who will have been disturbing me दोफर से since afternoon या फिर पंदरा मिनट से for 15 minutes कौन दो दिनों से फैन रपेर कर रहा होगा so who will have been repairing fan for two days कौन 20 minutes से टीवी देख रहा होगा so who will have been watching टीवी दोफर से since afternoon कौन दो घंटे से लेटर टाइप कर रहा होगा so who will have been typing a letter for two hours कौन दो महिनों से spoken English and personality development सीख रहा होगा so who will have been eating food for 15 minutes कौन दो घंटे से तुम्हें कमेंट कर रहा होगा so who will have been commenting you for two hours तो दोस्तों इसी तरह हमें एक सेंटेंस को लेकर तीनों में मतलब present perfect continuous tense past perfect continuous tense और future perfect continuous tense तीनों में ही कशन बना सकते हैं कौन सुबह से message भेज रहा है so who has been sending message since morning कौन सुबह से message भेज रहा था who had been sending message since morning कौन सुबह से message भेज रहा होगा so who will have been sending message since morning कौन दो दिनों से computer operate कर रहा है so who has been operating computer for two days कौन दो दिनों से computer operate कर रहा था so who had been operating computer for two days कौन दो दिनों से computer operate कर रहा होगा So who will have been operating computer for today's कौन सुबह से later लिख रहा है So who has been writing a letter since morning कौन सुबह से later लिख रहा था So who had been writing a letter since morning कौन सुबह से later लिख रहा होगा So who will have been writing a letter since morning कौन 15 minutes से message भेज रहा है who has been sending message for 15 minutes कौन 15 minutes से message भेज रहा था so who had been sending message for 15 minutes कौन 15 minutes से message भेज रहा होगा so who will have been sending message for 15 minutes तो दोस्तों इस तरह हम लोगों ने जानने की कोशिश की कि present perfect continuous stance, past perfect continuous stance और future perfect continuous stance में कौन से questions कैसे बनाएं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने अगर इस वीडियो को पूरा देखा है तो आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग इन तीनों tenses में कौन से questions कैसे बनाएं दोस्तों अगर इसके बावजूत भी किसी तरह की कोई problem रहे गई हो तो comment section में जाकर comment जरूर कीजिएगा तकि आने वाले videos में उन सभी problems को दूर कर सकूँ Thank you so much for watching this video till the end Keep watching the videos, keep sharing the videos Thank you so much